हेलो दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो के साथ आप सभी का ABC4YOU YouTube channel में स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे, जैसा कि आप लोग हमारे वीडियो पे देखे होंगे, जो नीचे की ओर चलता हुआ TEXT दिखाई देता है वो डिज़ाइन करना हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। वो हम PHOTOSHOP CS6 में डिज़ाइन करेंगे। तो दोस्तों, कैसे उसे बनाना है आप वीडियो को देखते रहिए, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा।
तो हम चलते हैं वहाँ। या आप डायरेक्ट यहाँ से डॉक्यूमेंट में जाएंगे और यहाँ से एडोब, उसके बाद।
और इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल घंटी को जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, स्लाइड कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले आपको फाइल में जाना होगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये PHOTOSHOP CS6 है। अबाउट PHOTOSHOP में जाते हैं और यहाँ आप देख सकते हैं ADOBE PHOTOSHOP CS6 extended version है। तो दोस्तों ये भी आप CS3 में भी ट्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना होगा फाइल में न्यू, उसके बाद यहाँ से साइज लेना होगा 1280 और 720 और रेजुलेशन आप 300 ले सकते हैं। मैं वीडियो भी रेंडर करता हूँ यही साइज में। उसके बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद आप देखिए सबसे पहले जो काम होगा you press करेंगे, यानी यहाँ से राउंडेड रेक्टेंगल टूल्स सेलेक्ट करना होगा और यहाँ से रेडियस में आपको 500 देना होगा पिक्सल में। उसके बाद आप इस तरह से इसको ड्रैग करेंगे। आप कितना चौड़ा मोटा रख सकते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड पड़ता है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ से हम क्या करेंगे, इसका कलर अभी चेंज कर लेते हैं, ये आप देख सकते हैं इस तरह से। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको अलाइन कर लेंगे, कंट्रोल ए करेंगे और यहाँ मूव टूल पे रहते हुए आपको ऊपर यहाँ ऑप्शन दिया होगा, इसको सेंटर में लेंगे और इसे नीचे लेंगे। यहाँ ये देख सकते हैं हम नीचे की ओर ये चलता हुआ TEXT दिखाई देता है। उसके बाद यहाँ से ये हो गया। तो आपको जाना होगा लेयर स्टाइल में, उसके बाद आपको जाना होगा ग्रेडिएंट, ग्रेडिएंट ओवरले में जाना होगा और यहाँ से इस पे सेलेक्ट करके और ये वाले जो ग्रेडिएंट है इस पे सेलेक्ट करना होगा। और मैं तिरंगा का कलर बनाना चाहता हूँ तो यहाँ इस वाले फर्स्ट पॉइंट पे आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ से इसको ग्रीन दे देना है। ये देखिए यहाँ से इस तरह से। और यहाँ जो सेंटर में पॉइंट है इसको हम वाइट कलर कर लेते हैं, ये देखिए। उसके बाद ओके, और यहाँ से जो होगा स्ट्रोक हम दे देंगे स्ट्रोक। उसके बाद जो कलर आप स्ट्रोक का देना चाहते हैं वो आप दे सकते हैं और ओके। उसके बाद यहाँ से साइज आप मेंटेनेंस कर सकते हैं। तो ये तो डिज़ाइन हो गया। अब यहाँ से इस पर राइट क्लिक करना है और इसे कन्वर्ट स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर देना है। ये हो गया। तो ये तो एक फ्रेम क्रिएट हुआ। अब देखिए इसमें TEXT चलता हुआ दिखाई देगा, तो वो कैसे देगा, तो सबसे पहले आपको टी टूल सेलेक्ट करना होगा। और हमारे पास अभी जैसा कि HINDI फ़ॉन्ट नहीं है, हमने पिछले वीडियो में भी बता चुके हैं कि मेरा सिस्टम थोड़ा हैंग करने लगा था तो मैं उसे फॉर्मेट किया हूँ। तो अभी कुछ कुछ नहीं है मेरे सिस्टम में, अभी धीरे धीरे इंस्टॉल करेंगे। तो मैं इंग्लिश फ़ॉन्ट का यूज में लूँगा।
तो यहाँ से मैं कुछ भी, जैसे कि कुछ भी आप जो TEXT लिखना चाहते हैं, हिंदी इंग्लिश जो भी लिखना चाहते हैं वो आप टाइप करेंगे। तो जैसा कि मैं टाइप करता हूँ, ये हो गया। इस तरह से आप सेट करना चाहते हैं। अभी एक TEXT हुआ है, अगर आप और भी लिखना चाहते हैं तो यहाँ से इसको कंट्रोल जे करेंगे और ये जो नीचे वाले लेयर है इसको हाइड कर दें और ऊपर वाले लेयर को सिलेक्ट करें और टी टूल सेलेक्ट करें और यहाँ से जैसे तो जैसा कि हमने तीन लेयर TEXT को क्रिएट किए हैं, जैसा कि आप ये देख सकते हैं ये हमारे पास तीन लेयर है। तो हमने इसको भी हाइड कर देते हैं या सभी को हम यहाँ से फर्स्ट वाले को शो करवाएंगे और ये तीनों को हाइड करवा देंगे। आप देख सकते हैं इसको हाइड करवा देंगे। अभी हमारे पास ये लेयर शो कर रहा है। अब इसको क्या करना है, क्लिपिंग मास्किंग कर देना है। तो क्लिपिंग मास्किंग करने के लिए आप कंट्रोल अल्ट दबाएंगे और जी प्रेस करेंगे और सेम ये दोनों लेयर को करना होगा। ये हो गया। ये इससे क्या होगा कि जब हम TEXT इधर उधर करेंगे, स्लाइड करवाएंगे तो ये इधर उधर नहीं दिखेगा। जैसे कि इसी का जो फ्रेम बना है इसके अंदर ही दिखेगा। तो ये हो गया। अब देखिए इसको क्या करना है, स्लाइड करवाना है। तो आप जाएंगे विंडो मेनू में, उसके बाद यहाँ से टाइमलाइन दिखेगा और यहाँ से ऐसा कुछ ऑप्शन आएगा। तो यहाँ जो ये एरो दिखाई दे रहा है इस पर आप सिलेक्ट करेंगे और यहाँ फर्स्ट में है क्रिएट वीडियो टाइमलाइन और सेकंड में है क्रिएट फ्रेम ANIMATION. तो हमें वीडियो टाइमलाइन बनाना है तो वीडियो क्रिएशन करना है तो इस पर सेलेक्ट करेंगे और इस पर क्लिक कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह का इंटरफेस आएगा और इसे आप एडजस्ट कर सकते हैं यहाँ से। और ये हो गया, हम इसको हाइड कर लेते हैं। ये सही है। अब इतना, अब ये हमारे पास शो कर रहा है। तो हम सबसे फर्स्ट वाले लेयर को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं ये फर्स्ट लेयर है। हेलो दोस्तों, फिर से एक यहाँ इतना तक है। तो इस पे आपको क्या करना होगा, ये जो लेयर है इसको आपको स्लाइड करवा के इधर भेज देना है, इसको हाइड करवा देना है। अभी इस तरह से इधर आप माउस से क्लिक करेंगे और इस तरफ ड्रैग कर देंगे। उसके बाद यहाँ से ट्रांसफॉर्म में जाएंगे, यहाँ से जाना होगा और यहाँ आपको जो दिख रहा है ये फ्रेम है, एक दो तीन ये सभी करके फ्रेम है। तो हमें कितना फ्रेम ANIMATION करवाना है, कितना स्पीड में, तो आपको यहाँ से आपको डिसाइड करना होगा। जैसे कि वन, हम वन फ्रेम दिए हैं अभी वन फ्रेम, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं ये वन फ्रेम है, उस पर हम ये हो गया यहाँ सेट कर दिए। और इस वाले TEXT लेयर को आपको इस तरह से ड्रैग करके इधर लाना है। तो ये देखिए इस तरह से आ गया।
अब फिर आपको कितना देर स्क्रीन पर इसको दिखाना है वो आप दे सकते हैं। तो यहाँ से हम मान लीजिए तीन फ्रेम इसको दिखाई देना चाहता हूँ स्क्रीन पे, तो तीन फ्रेम, उसके बाद यहाँ से फिर यहाँ से ऐड कर लेना है और यहाँ से आपको एक फ्रेम यहाँ ANIMATION करवाना है, इसको इधर भेज देना है। ये आप देख सकते हैं, माउस से आप क्लिक करके इसे स्लाइड करवाएंगे और ये सभी लेयर को एक साथ बराबर कर लेना है। जैसे कि यहाँ आपको माउस पॉइंटर चेंज हो रहा है तो इसको हम यहाँ से सभी को सेट कर लेते हैं एक जैसा। ये हो गया। और अब क्या करना है, सेकंड लेयर पे क्लिक करना है, ये सेकंड लेयर। उसके बाद इसको हम इधर सेंड करेंगे, पकड़ के इधर लाएंगे। उसके बाद हम लेयर को एफ सेवन प्रेस करेंगे और इसको शो करवा देंगे, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद क्या करना है, यहाँ इस एरो पे क्लिक करना है तो ये सभी ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। और फिर हम वही प्रक्रिया करेंगे, इसको हम क्या करेंगे, इधर माउस से पकड़ के इधर भेज देंगे, ये हो गया। और यहाँ से इस पे आपको ट्रांसफॉर्म पॉइंट लगा देना है, ये हो गया। और वन फ्रेम, वन फ्रेम देना है और इसको स्लाइड करके इधर लाना है, ये देखिए। और फिर हमने तीन फ्रेम दिए हैं इसका डिले, तो हम तीन फ्रेम यहाँ से दे देते हैं डिले, ये हो गया। अब फिर यहाँ से ट्रांसफॉर्म में इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पॉइंट आ जाएगा और यहाँ से इसको स्लाइड करवा के इधर कर देंगे, ये हो गया। सॉरी, यहाँ से नहीं करना है, इसको आगे बढ़ा के यहाँ से करना है, इस पे सिलेक्ट करना है और यहाँ से इसको पकड़ के स्लाइड करवा देना है, ये हो गया। और इस पे हम इस तरह से इसको हाइड कर देंगे। और जो लास्ट लेयर है और जो नीचे का लेयर है, ये वाला लेयर फ्रेम वाला, इसको हम पकड़ के ऐसे यहाँ सेट करेंगे, ये हो गया। अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ ऑप्शन दिख रहा होगा थ्री डॉट का, तो इस पर आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ से लूप प्ले बैक। इससे क्या होगा कि ये प्ले होता रहेगा, कभी रुकेगा नहीं, ये आपको ध्यान रखना होगा। अगर नहीं करते हैं तो ये एक बार चलेगा और रुक जाएगा, और इस पर क्लिक कर देंगे तो बार-बार चलते रहेगा, ये लूप करता रहेगा। तो इस पर आपको चेक कर देना है। अब हम ANIMATION को प्ले करते हैं, यहाँ से आपको प्ले बटन दिखेगा, इस पर प्ले कर दीजिए।
ये देखिए, ये देखिए।
तो ये इस तरह से आप ANIMATION बना सकते हैं। उसके बाद अब देखिए इसे रेंडर कैसे करना है। अब इसको हम क्लोज कर देते हैं और लेयर को भी क्लोज करते हैं। और जो ये बैकग्राउंड है इसका कलर आप कोई सा भी चेंज कर दे कि आप जब वीडियो मिक्सिंग कर रहे हैं तो उसमें आपको बैकग्राउंड रिमूव करना होगा। अगर आप इसको ट्रांसफॉर्म रखते हैं, जैसे कि ये हो गया, तो जब हम वीडियो रेंडर करेंगे तो ये ब्लैक कलर आएगा। तो अभी सही है, ये एक बार में हट जाएगा। तो यहाँ से हम फाइल में जाएंगे, उसके बाद एक एक्सपोर्ट में जाएंगे।
एक्सपोर्ट, उसके बाद यहाँ से रेंडर वीडियो यहाँ से इस पे करना है और यहाँ से ऑप्शन आ जाता है। तो जो आपने साइज दिए हैं वो साइज यहाँ शो करता है और यहाँ फ्रेम रेट सभी रेजुलेशन प्रीसेट ये सभी दिया हुआ है। तो आप इसे सेट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अन्यथा यहाँ से रेंडर कर दीजिए। तो इसमें थोड़ा बहुत ज़्यादा समय नहीं लेगा। तो ये रेंडर कंप्लीट होता है। अब जो फाइल आपने सेलेक्ट किए हैं आप कहाँ सेव किए हैं, तो जैसे कि हम देख लेते हैं, हमने ध्यान नहीं दिए हैं। एक्सपोर्ट यहाँ से रेंडर और यहाँ से देखिए फोल्डर सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, जहाँ आप करना चाहते हैं वहाँ कर सकते हैं। तो मेरा जो ये रेंडर हुआ है यूजर माय डॉक्यूमेंट में हुआ है। तो यहाँ से जाएंगे स्टार्ट मेनू, उसके बाद डॉक्यूमेंट, उसके बाद यहाँ से आप देख सकते हैं ये इसका जो नाम है हमने चेंज नहीं किया है, तो जो नाम रहेगा वही नाम यहाँ शो करता है। इसे प्ले करके आप देख सकते हैं, ये देखिए इस तरह से ANIMATION करेगा। अब इसको क्या करना है, अगर आप सेट करना चाहते हैं तो ये जब वीडियो मिक्सिंग करते हैं तो उस समय बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के साथ।